हेई गाईज वालकम बाक तो दिमिश्टर व्यास और आज का जो हमारा टॉपिक है वो रिलीटेर है कि आपके एक्जिस्टिंग जो ट्राफिक है आपकी साइट पर जो अल्रेडेडे एक्जिस्टिंग ट्राफिक है उसको टू टू टाइम्स और थी टामस के से डबल करें यह बेसिक सी टेक्निक्स है जो बेसिकली आपको कभी भी आपके पोस्ट को पब्लीश करने से पहले आपको वेरिफाइ करने होती है तो वो उस चीस के बारे में आज यहां पर डिस्कस करेंगे और मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा कि इसके लिए आपको एक्जक्ली कौन आपको रन हो रहा है वहां पर डेफिनेटली जाईए और लाइक के बटन को लाइक कीजिए और साथी साथ मुझे कमेंट करके बताईए अगर आप एक्साइटेड हैं उसकी सीरीज को स्टार्ट होने से पहले हैं तो आपकी राया दीजिए तो डेफिनेटली इसके बिहाफ साथी ब्लॉगिंग से लेटेड ऑनलाइन अर्णिंग से लेटेड बहुत सारी इफरेंट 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 इंफर्मेशन्स वदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए शुरू करते हैं एगाईज आई होके आपने चनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा नहीं किया हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब के बटन को क्लिक और बैल आइकन को हिट करना मत बुलेगा चलिए गाईज वदाउट वेस्टिंग टाइम शुरू करते हैं और यहाँ पर हम डिस्क्राइब करने वाले हैं लिंक बिल्डिंग टैक्निक्स का एक सबसे इंपॉर्डन पार्ट जिसके वजह से मेरे साइट पे नई वेबसाइड पे अराउं 500 यूनिक विजिटर्स होने के बाउचुद भी वहां का पेज व्यूज आराउं 2000 पेज व्यूज के इक्वल आता है रीजन क्या है कौनसे चीज मैंने वहां पे इंप्लिमेंट की है यही सारे चीज़ें हम डिस्दस करने वाले हैं देखिए गाईज यही सारे नहीं है कि आपके सारे के सारे पोस्ट ग की दूसरी वेबसाइट पे आयमें दूसरे पेज़ेस पर आप उसको राउट कर सकते हैं यह भी एक लिंक बिल्डिंग का सबसे इंपोर्डेंट पार्ट है जो बहुत सारे ब्लॉग और सिंपलिमें नहीं करते हैं वह क्या करते हैं नए पोस्ट को लिखते हैं उस पोस्ट ऐसे जो उससे लिंक करते हैं जो उससे कहीं निकरते हैं ूस नीच से इलेयेटिद उन सब को उस पोस्ट के उस की वड के साथ में लिंक कर देजी लेकिए इससे क्या होता है कि बैसिकली जब भी कोई भी बंदा या कोई भी विजिटर आपके कासी पेट पे गूगल के और κα करके ही निकले यह पॉसीबल है जब आपके existing page के अंदर आप आपके दूसरे pages को interlink करेंगे तो interlink एक बहुत बड़ा important criteria है अभी बात करता है कि आपके website के traffic को आप कैसे double कर सकते हैं that comes under interlink की उसमें simplest आपको एक काम करना है आपकी website पे जो भी Google Analytics का जो page है जो आपकी site के साथ link रहे हैं अब आपके Google Analytics के अंदर जाए Google Analytics में जाने के बाद में उसको थोड़ा सा scroll down कीजे तो यहाँ पर नीचे आपको यह बहुत सारे options दिख रहे हैं यहाँ पर आपको पता लगेगा कि आपकी site पे ऐसे कौन से pages है जिस पे सबसे जादा traffic आ रहा है आप last के 7 days को वहां पे search कीजे और अगर आपको वहां पे समझ में आता है कि यह मेरे वो pages है जहाँ पर सबसे जादा user का traffic आ रहा है that means कि यह वो pages है जहाँ पर आपको जितने भी नए-ने post होंगे उसको वहां से link कर देना है basically क्या होता है कि यह guarantee नहीं है कि आपने कोई भी post आज लिखा है वह आज ही की date में rank हो गया एक महीने बाद हो गया दो महीने बाद होगा लेकिन definitely आपके कुछ post है जो आपने 5 औ 6 महीने पहले लिख रहे हैं वह post अगर आज की date में rank हो रहे है तो आपको उस post के अ keyword के अंदर जा करके आपको simply URL निकालना है जो नई website का है और उसको वहां पर link कर देना इससे क्या होगा कि जो भी existing traffic है उसका around 40-50% आपको उन pages पे चला जाएगा जहां पर traffic नहीं आता है और यहीं एक यूनिक चीज हो जाती है आपके site के traffic को double करने की देखिए यहां पर हमा पर पहुंचाना जहां पर अपने affiliate link देके रखिए तो इन सारे cases में आपको simple सा काम करना है कि जब भी user आपकी किसी भी page में आएगा तो उस page में आने के बद आपके नहे page पे राउट होगा तो definitely add का impression दोनों साइड पे आएगा और add का impression दोनों पे आएगा मतलब add का जो RPM का पर आपका जो traffic है जो unique visitors का traffic है वो two times or three times multiply हो सकता है वो depend करता आप कितना अच्छा content लिखता है और कितने अच्छा interlinking करते हैं और वो interlinking आपके definitely traffic में improvement करते हैं so guys यह जो blog को posting का important part है वो definitely आपको focus करना है और एकर आप यह कर लेते हैं तो definitely आपके side का traffic easily two to three times improve हो जाता है यह एक सबसी important criteria है जो बहुत सारे bloggers post को publish करने से पहले focus नहीं करते हैं वे simply एक और दो linking करने के बाद में drop कर देते हैं तो quite better आपका यह गंटा दीजिए और आपके जितने भी post है उसको every new post के साथ में link कीजिए और हर एक ने post को past में published post के साथ में जाकर लिंक कीजिए और एक बार यह करके देखिए और आपके results देखिए आपके site पे आने वाला 10-15 दिन के अंदर definitely जिस site पे जिस post पे कभी traffic निया है वहाँ पर traffic आना start हो जाता है और सबसी important चीज़ अगर आपका जो नया page है वहाँ पर traffic आ रहा है अगर user का वहाँ पर bounce rate कम है वो definitely long time तक आप a positive signal for Google ranking और इसी case के अंदर आपको वहाँ से अच्छा engagement मिलेगा और Google आपके उस post को भी rank कर देगा So guys, यह interesting चीज तो जो बहुत सरा लोग miss कर रहे से तो I thought कि मैं आपको यहाँ पे वह चीज़ शेयर करूँ और definitely आपके Google Analytics के अंदर जा करके check कीजिए कि कौन को इसे pages यहाँ पर सबसे ज्यादा traffic आ रहा है और उन pages के साथ में जा करके आपके existing already जो ranking नहीं कर रहे हैं वह सार आपको वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताएं कि आप और क्या जानना चाहते हैं That's all guys for today फिर मिलेंगा एक वीडियो के नदरत अब तक के लिए जय हिंग जय भारत